हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बताएंगे कि आप airtel payment bank से अगर किसी फाइनेंसर का cash drop करते हैं तो दोस्तों इसमें बहुत सारा बेनिफिट है। एक तो आपको उसमें कम से कम अगर सत्रह हज़ार के आसपास अगर आप उसको करते हैं तो दोस्तों इसमें आपको पच्चीस या तीस रुपया बेनिफिट मिल जाएगा। साथ ही दोस्तों इसमें ये भी बेनिफिट है और उसके बाद दोस्तों आपको Cash भी मिल जाएगा। जो भी आप Cash जो बैंक से लाने के लिए जाएंगे वो Cash आपको यहीं पे आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों इसमें बहुत सारा बेनिफिट है और cash drop kaise करना है इसका प्रोसेस मैं बताऊंगा इसमें कि आपको cash drop kaise करना है। airtel payment bank से cash drop करना सिखाएंगे और उसके साथ आपको इसमें जो बेनिफिट है वो तुरंत मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बताते हैं कि आपको cash drop kaise करना है।
सबसे पहले दोस्तों अपने मोबाइल में जो है आप मित्रा ऐप जो होगा ये आप देख सकते हैं, इसको दोस्तों आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको इस प्रकार का इंटरफेस आएगा जिसमें लॉगिन वाले ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक कर देना है। इसमें अपना लाभो नंबर डाल देना है। उसके बाद दोस्तों लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है तो इसमें लॉगिन हो जाएंगे। जैसे लॉगिन आएंगे तो दोस्तों आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों आपको मिलेगा cash drop. ठीक है दोस्तों, इसको आपको क्लिक कर देना है। जो भी कंपनी का है उस कंपनी का आपको सेलेक्ट कर लेना है। जो भी कंपनी का आपका होगा वो सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे अपना जो है एजेंट आईडी और सोल्ड आईडी और री एंटर एजेंट आईडी, ठीक है, ये तीनों डाल देना है। और डिटेल वाले ऑप्शन पे आपको क्या करना है, ये तीनों चीज़ फिल करने के बाद दोस्तों इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसमें अपने कस्ट-, जो कंपनी का नाम होगा वो दिखाएगा। जैसे मेरा एक्सिस बैंक है, एजेंट आईडी दिखेगा, सोल्ड आईडी दिखेगा, फिर सोल्ड आईडी दिखेगा, फिर एजेंट और जितना मोबाइल नंबर दिखेगा और जो भी अमाउंट होगा, जैसे कि मैं सत्रह हज़ार पाँच सौ चालीस रुपया भरना है तो दोस्तों आपका जो भी अमाउंट होगा इसमें अमाउंट डाल देना है। और डालने के बाद दोस्तों आपको जो है उसमें ध्यान से सारा चीज़ देख लेना है कि एजेंट सोल्ड आईडी सारा चीज़ सही है तो ठीक है। उसके बाद दोस्तों सत्रह हज़ार चार सौ पचास रुपया है, इसको फिल करने के बाद दोस्तों सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबमिट वाले क्लिक पर क्लिक करने के बाद दोस्तों उसमें सारा चीज़ आ जाएगा, कंपनी नेम। उसके बाद दोस्तों कंफर्म वाले पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको मोबाइल नंबर पूछा जाएगा, जो इसमें मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर को आपको क्या करना है, जो एजेंट का जो cash drop कर रहा है उसका जो मोबाइल नंबर होगा वो इसमें डाल देना है। इसलिए डालना है दोस्तों क्योंकि इसका ओटीपी आता है जो कि फिल किया जाएगा। तो इसका जो है सम प्रोसीड वाले ऑप्शन पे आपको क्या करना है, नंबर डालने के बाद प्रोसीड कर लेना है।
तो मैं इस पर प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों, जो एजेंट होगा उसके नंबर पर एक ओटीपी गया होगा और इसमें जो है अपना वॉलेट का एम पिन डालना है। तो मैं इसमें अपना वॉलेट का एम पिन डाल देता हूँ और उसके बाद पहले तो मैं इसका ओटीपी फिल कर देता हूँ जो इसके नंबर पे गया है। तो इसमें मैं अपना उसका ओटीपी फिल कर देता हूँ फटाफट। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो इसका मेरा एम पिन है, मैं इसमें अपना एम पिन फिल कर देता हूँ। फिल करने के बाद दोस्तों इसमें एम पिन फिल कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों ये हो जाएगा सक्सेसफुली। इसका एक स्क्रीनशॉट रख लेना है, जो आप उस cash drop किए हैं उसको सेंड करना है एजेंट को, और उसके बाद होम पे चले जाना है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं।